गाइज जैसे कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमें अपने फ़ोन के सेट जो मेनूज़ होते हैं, लाइक मैं पूरा स्टार्टिंग से चलता हूँ। जैसे कि आप अपने होम स्क्रीन पे रहते हैं, देन यहाँ से जब आप भी म्यूज़िक प्ले करने के लिए यहाँ पे म्यूज़िक सेक्शंस में जाते हैं, राइट, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब जैसे मैं प्ले कर रहा हूँ, यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा, जस्ट वाइब्रेशंस हो रही है एंड ऊपर में लोडिंग लिख करके आ रही है, ठीक है। तो ये ऐसे प्ले नहीं होगी। इसके लिए जो है सबसे पहले आपको वन टाइम पे क्या करना है ना, अपने वॉच सॉरी अपने फ़ोन से जो है आपको यूज़ करना है। फिलहाल अभी मैं यहाँ पे विंक यूज़ कर रहा हूँ, विंक म्यूज़िक। इसके अलावा मैं जियो सावन एक्सेट्रा भी यूज़ करके देखा हूँ, सब में प्रॉपरली वर्क करती है, ठीक है। तो लाइक यहाँ पे एक बार आपने क्या करना है कि आ, किसी भी सॉन्ग्स को यहाँ पे इस तरह से प्ले कर लेना है एंड इसके बाद से आप जब इस तरह करेंगे तो देखिए यहाँ से पॉज प्ले होने लगी, ठीक है। यहाँ से प्ले हो रही है, ठीक है। एंड यहाँ से मैं साउंड को भी जो है इजीली कंट्रोल कर सकूँगा। जस्ट अ मिनट, देख सकते हैं यहाँ पे जो है साउंड जो है इंक्रीज डिक्रीज हो रही है, मैंने डिक्रीज़ किया है एंड यहाँ से भी इस तरह से जो है आपको इंक्रीज़ करने का ऑप्शंस मिल जाता है, जहाँ से आप इस तरह से इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। देखिए मैं इसको यहाँ से सॉन्ग्स भी नेक्स्ट कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए मेरी सॉन्ग्स वगैरह जो है यहाँ पर चेंज हो रही है एंड यहाँ से मैं जब बैक पे क्लिक कर रहा हूँ, बैकवर्ड पे वो भी क्लिक हो रही है। एंड इसको आपको क्या करना है ना कि जैसे कि ये अगर प्रॉपरली फंक्शंस नहीं कर रही है, देन अब मैं उसके ऊपर आता हूँ, ठीक है। सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपकी जो फ़ोन है ना उसको connections and connected and disconnected करना है, ठीक है। ऑलरेडी जब यहाँ पे डिसकनेक्टेड होगी तो क्या होगा कि आपको फिर से वो प्रोसेस करना होगा स्टार्टिंग से, यहाँ पे आपको इसको कंट्रोल करने के लिए। सबसे पहले आपके फ़ोन के जो ब्लूटूथ है मैं आपको दिखा दूँ, ऐसा नहीं कि ये मैं जस्ट आईओएस दिखा रहा हूँ देन इसके लिए ये आपके नॉर्मल एंड्रॉयड फ़ोन के लिए भी सेम जो प्रॉब्लम सॉल्व है वो भी मैं यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्लूटूथ में ना यहाँ पे आपकी फ़ोन जो है कनेक्टेड होने चाहिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो यहाँ पे देख सकते हैं नॉइज़ के एल I to बस यहाँ पे कनेक्टेड है, ठीक है। सेकंड वन यहाँ पे जो है एक नॉट कनेक्टेड यहाँ पे दिख रही है ना, ये है फॉर वॉइस कॉलिंग्स के लिए, ठीक है। तो उसको अभी हमें यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, उसके ऑलरेडी मैंने कर चुका हूँ, तो उसके अभी यहाँ पे मैं नहीं कर रहा हूँ। तो इसके लिए आप दो तीन प्रोसेस हैं जिनको आप फॉलो आउट कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले क्या करना है कि आपको नॉइज़ फिट की जो ट्रैकर एप्लीकेशंस हैं, ठीक है, नॉइज़ फिट ट्रैक, इसको क्या करना है ना, सेटिंग्स में जाना है, यहाँ पे अपने वॉच वाले सेक्शंस में, इसमें ऑर्डर्स में आना है। ऑर्डर्स में आने के बाद यहाँ से आपको एक रीसेट की ऑप्शंस मिलती है, देन आपको क्या करना है, इसलिए टोटली यहाँ पर रीसेट कर देना है। फर्स्ट स्टेप ये हो गई, इसको साइड रखते हैं। सेकंड वन है कि यहाँ पे आपको अपने वॉच को रीसेट कर लेना है कि यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के जो सेटिंग्स है, सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद सिस्टम पे, सिस्टम पे आने के बाद रीसेट, रीसेट कीजिए, वॉच को टोटली रीसेट हो जाएगी एंड इसको दोबारा जो है आपको अपने फ़ोन के साथ कनेक्टेड करना है। ये दो प्रोसेस हुए।
थर्ड प्रोसेस है कि यहाँ पे आप इसके फर्मवेयर वर्जन एक्सेट्रा को जो है अपडेट कर सकते हैं। इससे अगर आपकी जो भी प्रॉब्लम्स रहेगी वो सॉल्व आउट हो सकती है। इसके लिए आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना है, अगर iOS user है तो ऐप स्टोर में जाना है। जाने के बाद वहाँ से जो एप्लीकेशन है उसके करेंट वर्जन्स को यहाँ पे आपने क्या करना है कि इंस्टॉल करना है, ठीक है। एंड यहाँ पे अपग्रेशंस की भी लास्ट अपडेट देख सकते हैं। अपग्रेशंस पे क्लिक करने के बाद जो है सॉफ्टवेयर अप टू डेट कर लेने हैं अपने वॉच के जो भी रहेंगे, एंड एप्लीकेशंस के अपडेटेड अपडेटेड जो रहेंगे उनको आपको यूज़ करना है। तो ये दो तीन ऐसे प्रोसेस हैं जिनके थ्रू आपका जो है जो भी प्रॉब्लम्स रहेगा म्यूजिक से रिलेटेड कि अगर म्यूजिक कंट्रोल नहीं हो रही है then आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। एंड I hope कि ये इस सब टिप्स फॉलो करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ऑब्वियसली सॉल्व हो जाएगी। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा।